कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra की रफ्तार से विरोधियों में हलचल पैदा हो गई है, लेकिन Rahul Gandhi के नेतृत्व में यात्रा लगातार आगे बढ़ रही है और उसी कड़ी में आज यात्रा ने अपने पैंसठवें दिन में प्रवेश कर लिया है। तो आज यात्रा में क्या रहेगा खास और यात्रा के चौसठवें दिन क्या कुछ हुआ और कौन-कौन हुआ यात्रा में शामिल, जानने के लिए देखिए खास रिपोर्ट। Bharat Jodo Yatra को शुरू हुए दो महीने पूरे हो चुके हैं और कई राज्यों से होते हुए अब ये यात्रा महाराष्ट्र में प्रवेश कर चुकी है। इस राज्य में भी यात्रा का धमाकेदार स्वागत हुआ था, जो तस्वीरों में साफ तौर पर देखा जा सकता है। कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra महाराष्ट्र के नांदेड़ जिले में पांच दिनों से जारी है। कांग्रेस के मुताबिक यात्रा आज दोपहर बाद हिंगोली जिले में प्रवेश करेगी। हिंगोली में शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे के नेता Aaditya Thackeray यात्रा में Rahul Gandhi का साथ देंगे। वहीं महाराष्ट्र की जनता भी Rahul Gandhi पर खूब प्यार लुटा रही है और भरपूर सम्मान दे रही है, जिसकी झलक उस तस्वीर में देखने को मिली जो कांग्रेस ने अपने ट्विटर हैंडल पर साझा की। इस तस्वीर के साथ किए गए ट्वीट में कांग्रेस ने लिखा, सिर पर यह सिर्फ फेंटा नहीं है, सम्मान है महाराष्ट्र का और इस सम्मान को मैं सदा सिर आंखों पर रखूंगा, कभी झुकने नहीं दूंगा। इस तस्वीर में राहुल फेटा बांधे नजर आ रहे हैं। यात्रा के अब तक के सफर में Rahul Gandhi के कई अंदाज जनता को देखने को मिल रहे हैं, जो राहुल और जनता के बीच रिश्ता बना रहे हैं, जिसका फायदा आने वाले समय में कांग्रेस को मिलना तय है। वहीं यात्रा के चौसठवें दिन की भी कुछ तस्वीरें सामने आई, जिसको Rahul Gandhi ने अपने ट्विटर हैंडल पर साझा किया था। उम्मीद के रोशन सूरज का देने साथ, सुशांत सिंह जैसे सितारों ने भी बढ़ाया हाथ। हर जज्बा हर जिम्मेदारी मिलके निभाएंगे, जुड़े हैं सबके हौसले, देश जोड़ते जाएंगे। इसके साथ ही Rahul Gandhi ने अपने Facebook पर एक और तस्वीर साझा की थी, जिसने सभी का ध्यान अपनी तरफ खींचा और इस तस्वीर के साथ ही राहुल ने लिखा था, भारत का इतिहास और इसकी संस्कृति अद्भुत है, जहां भी जाओ एक नया और खूबसूरत अनुभव मिलता है। आज नांदेड़ के गुरुद्वारा तखत सचखंड की हजूर अविचल नगर साहिब पहुंचकर माथा टेका, जिसकी स्थापना खुद महाराजा रणजीत सिंह जी ने की थी। इसके बाद मराठवाड़ा शहीद स्मारक पर जाकर श्रद्धांजलि अर्पित की। गुरुद्वारा से शांति और भाईचारे का संदेश और मराठवाड़ा के शहीदों का संघर्ष हम दिल में लेकर आगे बढ़ रहे हैं और इस प्रेरणा के साथ बढ़ते रहेंगे भारत जोड़ने तक। Bharat Jodo Yatra के दौरान Rahul Gandhi जहां भी जा रहे हैं, लोगों का काफिला उनके साथ जुड़ता जा रहा है। इसके साथ ही Bharat Jodo Yatra के जरिए कांग्रेस आगामी चुनावों के लिए मजबूत हो रही है। वहीं बात करें Aaditya Thackeray की, तो कांग्रेस से मिली जानकारी के मुताबिक Aaditya Thackeray आज शाम करीब चार बजे महाराष्ट्र विधान परिषद में विपक्ष के नेता अंबादास दानवे, शिवसेना विधायक सचिन अहीर के साथ भारत जोड़ो पदयात्रा में शामिल होंगे। हालांकि पहले एनसीपी चीफ शरद पवार के भी यात्रा में शामिल होने की खबर थी, लेकिन स्वास्थ्य कारणों के चलते वो अभी शामिल नहीं हो सके हैं। dblive ki report.